Hello friends, welcome to A twenty four knowledge a official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे CSIR CGCRI Central Glass and Ceramic Research Institute की न्यू रिक्रूटमेंट Notification के फॉर्म फिलअप के बारे में। तो फ्रेंड्स, CGCRI द्वारा जो Notification यहाँ पर इनवाइट की गई है, ये आपके एडवर्टाइजमेंट zero one slash two thousand twenty one है, जिसमें फ्रेंड्स आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। इंडियन नेशनल कैंडिडेट एलिजिबल हैं अप्लाई करने के लिए। यहाँ पर फ्रेंड्स जो ये फॉर्म है ये फ्रेंड्स आपके स्टेनोग्राफर पोस्ट के लिए और साथ में फ्रेंड्स Junior Secretariat Assistant के पोस्ट के लिए यहाँ पर इनवाइट किया गया है। अगर आप बारहवीं पास आउट हैं तो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। अब यहाँ पर फ्रेंड्स इस Notification से रिलेटेड जानकारी आपको मिल जाएगी वीडियो डिस्क्रिप्शन में jobrasta डॉट कॉम पर। वहाँ पर जब आप जाएंगे तो आपको इससे रिलेटेड सारी जानकारी देखने को मिल जाएंगी। आप जिस भी पोस्ट के लिए एप्लीकेबल हैं, एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं, अप्लाई कर सकते हैं और इसकी जो भी एलिजिबिलिटी कंडीशंस है, सिलेक्शन प्रोसीजर है, अप्लाई का लिंक है, वो सब आपको मिल जाएगा। फॉर्म को फिल करने से पहले फ्रेंड्स ये हैंड रिटन डिक्लेरेशन को एक व्हाइट पेपर पर जरूर लिख लें। आई के बाद यहाँ पर आपको अपना नाम लिखना है और बाकी अपनी हैंड राइटिंग में सेम यहाँ पर लिखेंगे व्हाइट पेपर पर। उसके बाद फ्रेंड्स ये आपको अपलोड भी करना होगा। अब यहाँ पर बात करते हैं फॉर्म फिलअप प्रोसेस के बारे में। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो फ्रेंड्स ये इसका ऑनलाइन अप्लाई पोर्टल है जहां से आप इसमें आवेदन करेंगे। अब यहां पर आपको सबसे पहले न्यू रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन मिलेगा। अगर ये वेबसाइट आपकी ओपन नहीं होती है मोबाइल में तो आप डेस्कटॉप मोड यूज़ कीजिएगा और मोबाइल को रोटेट कर लीजिएगा लैंडस्केप मोड में। तो फ्रेंड्स आपका जो साइट है ये ओपन हो जाएगा। इसके बाद न्यू रजिस्ट्रेशन करने के लिए कुछ बेसिक जानकारी आपको फिल करनी है और बेसिक में सिर्फ मेनली तीन चीज़ें रहेंगी। सबसे पहले रहेगा आपका नाम। तो फ्रेंड्स आपका जो भी नाम है वो आप यहाँ फिल करेंगे। फर्स्ट नेम, फर्स्ट नेम देना ज़रूरी है और इसको आप दो दो बार फिल करेंगे। मिडिल नेम या लास्ट नेम है तो आप एंटर कर सकते हैं। नीचे आपको पूरा नाम आपका देखने को मिल जाएगा। आपका टेन डिजिट का मोबाइल नंबर और आपकी active and valid mail ID, बस ये तीन चीज़ें आपको यहाँ पर देनी होंगी। मेल आईडी में फ्रेंड्स मेल आईडी का फर्स्ट पार्ट और यहाँ से आपको डोमेन सेलेक्ट करना है। इसके बाद मेल आईडी को आपको यहाँ पर वेरीफाई करना होगा और ये विद डोमेन आप यहाँ पर एंटर करेंगे। इसके बाद सिक्योरिटी कोड को आपको एंटर करना है और उसके बाद यहाँ से सेव एंड नेक्स्ट करना है रजिस्ट्रेशन को कंप्लीट करने के लिए। इसके बाद फ्रेंड्स आपका जो रजिस्ट्रेशन है वो कंप्लीट हो जाएगा। रजिस्ट्रेशन आईडी और पासवर्ड आपकी मेल आईडी और मोबाइल पर आपको पहुंच जाएगा। इसके बाद आपको फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर अपलोड करने हैं। गाइडलाइन आपको यहाँ पर दी गई है फोटोग्राफ और सिग्नेचर से रिलेटेड। फोटोग्राफ बीस से पचास के बी और सिग्नेचर दस से बीस के बी के बीच में आपको अपलोड करना है। मेनली आपको साइज का ध्यान रखना है, पिक्सल की इतनी जरूरत नहीं होती। आप यहाँ पर अपने जेपीजी फॉर्मेट में इसको अपलोड कर सकते हैं।
फोटो एंड साइन अपलोड करने के बाद फ्रेंड्स आपको नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक करना होगा। इसके बाद है आपकी यहाँ पर बेसिक डिटेल्स। सबसे पहले है पोस्ट, तो आप किस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, स्टेनोग्राफर के लिए या फिर जीएसए पोस्ट के लिए। इसके बाद आपकी जो कैटेगरी है वो आप सेलेक्ट करेंगे एससी, एसटी, ओबीसी या जनरल। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपकी जो भी कैटेगरी है वो आप यहाँ सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद अगर आप पीएच कैंडिडेट नहीं है तो आप नो रहने दें। अगर आप इसमें आते हैं उस कंडीशन में यस करना होगा। डिसेबिलिटी कैटेगरी आपको चूज करनी है। मान लीजिए आपने ए कैटेगरी चूज की तो टाइप ऑफ डिसेबिलिटी आपको ये वाले ऑप्शन मिलेंगे। बी सेलेक्ट करने पर आपको यहाँ पर ये वाले ऑप्शन मिलेंगे। तो आपकी जो भी यहाँ पर टाइप ऑफ डिसेबिलिटी है उसके अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर फ्रेंड्स डिसेबिलिटी कैटेगरी सेलेक्ट करनी होगी। इसके अकॉर्डिंग ही आपको एक्स्ट्रा टाइम चाहिए, आपका राइटिंग हैंड अफेक्टेड है, आपको स्क्राइब चाहिए नहीं चाहिए, इससे रिलेटेड जानकारी पे आप यस या नो कर सकते हैं। इसके बाद है रिलीजन, तो आपका जो भी रिलीजन है वो आप यहाँ सेलेक्ट करें। माइनॉरिटी कम्युनिटी से अगर आप बिलोंग करते हैं, मतलब जैन, सिख, बौद्ध, पारसी, मुसलमान, तो आप यस कर सकते हैं, बाकी कैंडिडेट नो करेंगे। डिपार्टमेंटल कैंडिडेट हैं आप CSIR में तो आप यस या नो कर सकते हैं। गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में वर्किंग है तो आप यस या नो कर सकते हैं। विडो या डिवोर्सी वुमन है तो आप यस या नो कर सकते हैं। इसके अलावा एक्स सर्विसमैन है तो आप यहाँ पर यस या नो कर सकते हैं, और यस करते हैं तो पीरियड ऑफ सर्विस मंथ में काउंट कर कर आपको यहाँ पर देनी होगी। नेशनलिटी आपको चूज करनी है। इसके बाद डू यू हैव अकाउंटेंसी, अगर आपके पास टेन प्लस टू लेवल में अकाउंटेंसी है उस कंडीशन में तो आप यस करेंगे, नहीं है तो आप यहाँ पर नो करेंगे। इसके बाद यहाँ पर आपको प्रेफरेंस मिलेगी जनरल की और उसके बाद मिलेगी आपको एस एन पी की। अगर आप यहाँ पर यस करते हैं तो तीसरा ऑप्शन भी आपका यहाँ पर एफ एंड ए आपका ओपन हो जाएगा। तो ये आप यहाँ पर जब आपके पास अकाउंटेंसी है तो ही वो ऑप्शन आपका ओपन रहेगा। अब आपको यहाँ पर प्रेफरेंस देनी है। इसके बाद है डेट ऑफ बर्थ, तो आपका फ्रेंड्स यहाँ पर जो भी डेट ऑफ बर्थ है, डेट मंथ एंड ईयर, वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। और साथ में फ्रेंड्स सेंटर ऑफ एग्जामिनेशन आपका कोलकाता यहाँ पर रहेगा। इसके बाद है जेंडर, जेंडर आपको सेलेक्ट करना है। अगर आप ट्विन ब्रदर या सिस्टर हैं तो यस कर सकते हैं और उनकी जानकारी प्रोवाइड कर सकते हैं, नहीं तो आप इसमें नो करेंगे। इसके बाद है आपका मैरिटल स्टेटस। अगर आप मैरिड कैंडिडेट हैं या फिर आप यहाँ पर कोई और ऑप्शन चूज करते हैं तो स्पाउस ने मतलब पति या पत्नी का नाम आपको देना होगा। अगर आप अनमैरिड हैं तो आपका ये ऑप्शन बंद हो जाएगा और आपको फ्रेंड्स यहाँ पर ओनली फादर नेम और उसके अलावा मदर नेम आपको एंटर करना होगा। इसके बाद है आपका एड्रेस सेक्शन, तो आपका जो भी पूरा एड्रेस है, address line first, address line two, address line three में आप एंटर कर सकते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट देना होगा। इसके बाद अपना स्टेट आपको चूज करना होगा, किस स्टेट के आप निवासी हैं, और इसके बाद आपका पिन कोड आपको देना होगा। तो मैंने शॉर्ट में भी एड्रेस लिखा है, आपका जो भी पूरा एड्रेस है वो आप यहाँ मेंशन कर सकते हैं। Correspondence and permanent address same है तो सेम पर क्लिक कीजिए, अलग अलग है तो आप अलग अलग एंट्री कर सकते हैं। फीस जो आपको पे करनी है वो आपको यहाँ देखने को मिल जाती है। इसके बाद आप डाटा को वैलिडेट करेंगे। अगर आपका कोई भी ऑप्शन ब्लैंक नहीं है तो आपको कोई भी एरर शो नहीं करेगा। वेरीफाइड सक्सेसफुली होने के बाद ही आप सेव एंड नेक्स्ट कर सकते हैं।
इसके बाद है क्वालिफिकेशन। क्वालिफिकेशन आपकी पंद्रह आठ दो हज़ार इक्कीस को काउंट होगी। टेन प्लस टू आपका यहाँ पर जरूरी है, तो आर्ट्स, साइंस या कॉमर्स जो भी आपके पास है वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। डेट ऑफ पासिंग क्या है आपकी, तो डेट ऑफ पासिंग आपको यहाँ पर देनी होगी जब आपने इसको पास आउट किया है। परसेंटेज ऑफ मार्क्स आपको देने हैं और क्लास ऑफ ग्रेड आपको सेलेक्ट करनी है। इसके अलावा कोई अदर क्वालिफिकेशन आपके पास है आप उसकी जानकारी दे सकते हैं। आपके पास टाइपिंग स्पीड 35 वर्ड पर मिनट इन इंग्लिश या 30 पर वर्ड पर हिंदी आपके पास है या नहीं है उसकी जानकारी आपको देनी होगी। अगर कोई एक्सपीरियंस आपके पास है इस समय तो फ्रेंड्स प्रेजेंट में है तो आप यस कर सकते हैं, और अगर आपके पास प्रेजेंट में कोई एक्सपीरियंस नहीं है या फिर आप फ्रेशर कैंडिडेट है, आपके पास कोई भी एक्सपीरियंस नहीं है, उस कंडीशन में आप नो कर सकते हैं। अगर आप प्रेजेंटली वर्किंग है और यस करते हैं तो आपने प्रेजेंट का वर्क और उसके बाद पहले की वैकेंसी आप वो पहले की जॉब की आपकी जो जानकारी है वो आप दे सकते हैं। तो आपके एक्सपीरियंस से रिलेटेड जानकारी आपको फिल करनी होगी। फ्रेशर कैंडिडेट सिंपली नो कर देंगे। इसके बाद कौन कौन सी लैंग्वेज आप जानते हैं, पढ़ना लिखना बोलना, तो आप यहाँ पर मैक्सिमम तीन लैंग्वेज और मिनिमम एक लैंग्वेज की आप एंट्री करेंगे और इसको आपको यहाँ पर रीड राइट एंड स्पीक करना होगा। ये करने के बाद फ्रेंड्स आपको ये करना है वैलिडेट। वेरीफाइड सक्सेसफुली होने के बाद आप सेव एंड नेक्स्ट कर देंगे। ये ऑप्शन है आपके प्रीव्यू का। प्रीव्यू को ध्यान से चेक जरूर करें, कोई भी गलती अगर आपको लगती है आप उसे सही कर सकते हैं। अपने फोटो को कंफर्म करें, इसके बाद नीचे आने के बाद सिग्नेचर को कंफर्म करें, एग्री करें और यहाँ पर ध्यान से एक एक स्टेप को, एक एक ऑप्शन को ध्यान से चेक करें। अगर आपको लगता है कोई गलती हो गई है आप उसे सही कर सकते हैं, नहीं तो रजिस्ट्रेशन को कंप्लीट कर लें। इसके बाद आप कोई भी एडिट नहीं कर पाएंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर है लेफ्ट थंब इंप्रेशन और हैंड रिटन डिक्लेरेशन अपलोड। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपको देखिए आपका जो लेफ्ट थंब इंप्रेशन है वो आपको अपलोड करना है जेपीजी फॉर्मेट में। इसके बाद है रिटर्न डिक्लेरेशन, जो कि मैंने स्टार्टिंग में आपको बताया, आपको अपनी सेल्फ हैंडराइटिंग में ये लिखना होगा और इसके बाद आप इसे यहाँ पर अपलोड कर देंगे। इसके बाद सिंपली आपको जो एक कैप्चा कोड दिया गया है ये कैप्चा कोड आपको यहाँ पर फिल करना है और उसके बाद फ्रेंड्स आपको क्लिक करना है सेव एंड नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर। इसके बाद आएगा आपका पेमेंट गेटवे। पेमेंट करने के लिए फ्रेंड्स आपको ओनली अभी यहाँ पर सिर्फ सिक्योरिटी कोड देना है, सबमिट ऑप्शन पर क्लिक करना है, ओके करना है। आपके सामने यहाँ पर बिल डेस्क का पेमेंट गेटवे ओपन होगा। अब यहाँ पर आपको मल्टीपल ऑप्शंस मिल जाते हैं, कोशिश कीजिए इनमें से तीन ऑप्शंस आप यूज करें। सबसे पहले है क्रेडिट कार्ड, किसी भी बैंक का क्रेडिट कार्ड आप यूज कर सकते हैं। डेबिट कार्ड, किसी भी बैंक का डेबिट कार्ड आप यूज कर सकते हैं, या फिर नेट बैंकिंग, किसी भी बैंक की नेट बैंकिंग आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं और पेमेंट कर सकते हैं। यूपीआई, क्यूआर, वॉलेट कार्ड या डेबिट प्लस एटीएम, इन ऑप्शन का आप यूज ना करें तो ज़्यादा बेटर रहेगा। तीन option credit card, debit card, net banking, इसका आप यूज करेंगे। इनकी डिटेल्स को फिल कीजिए, मेक पेमेंट कीजिए और पेमेंट करने के बाद आपको रीडायरेक्ट कर दिया जाएगा इसके होम पेज पर। होम पेज पर आने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको राइट हैंड साइड में एक ऑप्शन मिलता है लॉगिन का। अब लॉगिन करने के लिए आपको रजिस्ट्रेशन आईडी और पासवर्ड देना है, जो कि आपकी मेल आईडी और आपके मोबाइल नंबर पर आया होगा, और उसके बाद इस कैप्चा कोड को डालकर आप यहाँ से सबमिट कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आप लॉगिन हो जाएंगे अपने पोर्टल पर और यहाँ पर आपको प्रिंट एप्लीकेशन का ऑप्शन मिल जाएगा। आप इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से इस प्रिंट आउट को आप अपने पीसी पर या अपने मोबाइल पर सेव करके अपने पास रख लेंगे फ्यूचर यूज के लिए, फ्यूचर रेफरेंस के लिए। इसको सेव करके रखना बहुत ज़रूरी है, तो अपने पास सेव इसको ज़रूर अपने पास रखें।
तो फ्रेंड्स, यहाँ पर इस वीडियो हमने बात की यहाँ पर CSIR CGCRI का जो फॉर्म है वो आप कैसे फिल कर सकते हैं। स्टेप बाय स्टेप मैंने आपको सारी प्रोसेस बता दी है। बाकी की जानकारी आपको jobrasta डॉट कॉम पर मिल जाएगी। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है और आप चाहते हैं ऐसे ही अपडेट्स आपको मिल सके तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. And last thanks for watching.